तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, चुपचाप से बढ़िया से सुंदर सी पढ़ाई भी कर रहे होंगे, ठंडी का छोटा छोटा आनंद भी ले रहे होंगे। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Msc first year के बॉटनी का, माफ़ कीजिएगा जूलॉजी का पेपर थर्ड देखने वाले हैं। उस पेपर थर्ड के भी यूनिट फोर्थ को देखने वाले हैं और वहाँ पे हम क्या कवर करने वाले हैं, Endocrine Glands को कवर करने वाले हैं Chordates और Non Chordates के अंदर। तो यहाँ पे हम समझेंगे कि इनके अंदर यानी कि Chordates के अंदर और Non Chordates के अंदर कौन-कौन Endocrine Glands के रूप में वर्क करता है और वो किस प्रकार के हार्मोन्स का सेक्रेशन करते हैं। ठीक है, सबसे पहले बात तो यही आएगी कि भैया Chordates और, अ, Non Chordates होते क्या हैं। तो अगर इसको बहुत आसानी से आपको डिफाइन करना हो या समझाना हो कि कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो Chordates के अंदर आएंगे और कौन से ऐसे हैं जो Non Chordates के अंदर आएंगे, तो उसको समझाने का प्यारा सा तरीका ये है कि भैया जिनमें नोटोकॉर्ड यानी कि वर्टिब्रल कॉलम पाया जाए या रीढ़ की हड्डी पाई जाएगी वो आपकी Chordates के अंतर्गत आएगी, और जिनमें रीढ़ की हड्डी नोटोकॉर्ड यानी कि वर्टिब्रल कॉलम नहीं पाया जाता है वो आपकी Non Chordates के अंतर्गत आती हैं। दूसरी बात कि हम Non Chordates को तो पहले देखेंगे और Chordates को बाद में देखेंगे। Chordates के अंतर्गत यानी कि Chordates के अंतर्गत वो ऑर्गेनिज्म आएंगे जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, और रीढ़ की हड्डी पाई जाती है यानी कि इंसान भी उसी के अंतर्गत आएगा। और इंसान के अंदर जो एंडोक्राइन सिस्टम है उसके बारे में हमने बहुत डिटेल से, प्यार से और उनसे स्रावित होने वाले, सेक्रेट होने वाले हार्मोन्स के बारे में हमने बहुत क्लियरली पढ़ाया हुआ है। उसकी वीडियो भी यहाँ पर पड़ी हुई है, लास्ट में हम एक बार और उसकी जानकारी दे देंगे। बाकी ये रही प्लेलिस्ट, इस प्लेलिस्ट में एंडोक्राइन सिस्टम इन ह्यूमंस पड़ी हुई है। ह्यूमंस आपके Chordates के अंतर्गत आते हैं, इसलिए किसी भी प्रकार का कोई शंका, डाउट या शक मत कीजिएगा। ठीक, अब बात करते हैं Non Chordates की। Non Chordates के अंतर्गत कैसे ऑर्गेनिज्म आएंगे जिनके अंदर नोटोकॉर्ड यानी कि रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है। इसके अंदर बहुत सारे फाइलम हैं जो इसके अंतर्गत आते हैं। हम उसमें से एक फाइलम आर्थ्रोपोडा को देखेंगे। उस आर्थ्रोपोडा में भी इंसेक्ट को देखने वाले हैं। इंसेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं और उसमें भी किस तरीके के Endocrine Glands पाए जाते हैं और उन ग्लैंड्स के द्वारा किस तरीके के हार्मोन्स का सेक्रेशन होता है और उन हार्मोन्स का काम क्या होता है, ये सारी चीज़ों की आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं। ठीक, बाकी थोड़ा मोड़ा कोई गलती हो जाए, फंबल हो जाए तो माफ़ कीजिएगा।
अब टॉपिक देखते हैं। तो क्वेश्चन कुछ ऐसे पूछे जाते हैं, the describe the endocrine glands in insects in detail. चूँकि क्वेश्चन डिटेल में है, थोड़ा लंबा में पूछा जाता है, इसी वजह से आपको थोड़े आंसर को अच्छे से लिखना है। पहली बात ये समझिए कि जो इंसेक्ट्स हैं उनके अंदर जो Endocrine Glands कौन-कौन सी पाई जाती है। तो मेनली की बात की जाए तो कुछ आपको मैं चार से पाँच टाइप के नाम बता रहा हूँ जो मेनली हैं। तो वो है आपके एक न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स होती है जो बड़ा काम की है, एक कार्पोरा कार्डिएका है, एक कार्पोरा एलाटा है, दूसरा प्रोथोरेसिस ग्लैंड्स है। ये सब क्या है? ये सब आपकी Endocrine Organ हैं जिनका आपको बहुत सारा काम आगे देखने को मिलेगा। इन ग्लैंड्स के थ्रू अपना अपना एक स्पेशलाइज्ड हार्मोन का सिक्रेशन होता है और उस हार्मोन्स का इंसेक्ट की बॉडी में अलग-अलग कार्य होता है। उन सभी चीज़ों को हम एक-एक करके समझेंगे, लेकिन अभी आप समझिए कि Endocrine Organ जो कि इंसेक्ट्स के अंदर पाया जाता है वो टू टाइप्स में बांटा गया है। कैसे? उनके ओरिजिन के बेस पे कि वो कहाँ से उत्पन्न हुए हैं, इसके बेस पे उन्हें टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका नर्वस, यानी कि ब्रेन से उत्पन्न हुए जो एंडोक्राइन्स ऑर्गन्स हैं, उसमें आपका आता है न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स जो कि आपकी ब्रेन यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंतर्गत ही आती है। वहीं पे आपका प्रोटोसेरेब्रम होता है, वहां से ही इनका सेक्रेशन होता है, ठीक है। तो ये आपकी पहली टाइप हो गई। और दूसरा है आपका स्पेशलाइज्ड Endocrine Glands, यानी कि सीधी सीधी सी बात, खास जो Endocrine Glands होती हैं जो बॉडी में प्रेजेंट होती हैं, सच एज उनके नाम दिए हैं कि corpora cardiaca, corpora allata, prothoracic glands, ये सब क्या हैं, ये बॉडी के अन्य भागों में प्रेजेंट होती हैं और इनका अपना अपना जो भी वर्क होता है वो वर्क होता है। या आप ये भी कह सकते हैं कि जो इनकी ओरिजिन है वो एपिथेलियल ओरिजिन है, या कह सकते हैं एपिथेलियल का मतलब होता है कि जो हमारी बॉडी की आउटर सरफेस है वहाँ से इनकी ओरिजिन हुई है। जो मीसोडर्म, एक्टोडर्म, इंडोडर्म वाली जो लेयर है वहाँ से ओरिजिन हुई है, या साफ-साफ कहिए कि ये भैया स्पेशलाइज्ड Endocrine Glands हैं। एक की भैया जो ओरिजिन है वो ब्रेन से हुई है, एक की ब्रेन से नहीं हुई है, इसे साफ-साफ सी बात है। आगे चलते हैं। ब्रेन वाली कौन है? ब्रेन वाली के अंतर्गत यानी कि जिनकी ओरिजिन सीएनएस से हुई है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से हुई है, वो कौन है? वो आपकी न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है। तो अब सबसे पहले मन में ये आएगा भैया कि जो हर एक प्रकार के अपने अपने हार्मोन्स है उनको एक स्पेशल टाइप का जो ग्लैंड होता है वो सेक्रेट करता है। उसी तरीके से न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स का फॉर्मेशन कहाँ होता है या ये क्या है, एक तो इतना तो समझ में आ रहा है कि ये कोई सेल, जो ये न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है ये कोई हार्मोन तो है नहीं, ये सेल है। तो ये सेल कहाँ पाया जाता है या ये कहाँ देखने को मिलता है, जो भी कह लीजिए। तो हमें इतना समझ में आ गया कि न्यूरो यानी कि कहीं ना कहीं इसका जो ताम झाम है वो ब्रेन में होगा, ब्रेन से रिलेटेड होगा, हमने समझा भी यही है। तो बात सही है कि neurosecretory cells normally occur in the ganglia of the CNS. CNS यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम, यानी कि सीधी सी बात है कि जो हमारी न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स होती हैं वो हमारी सीएनएस यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम के गैंग्लिया में पाई जाती हैं, वहीं पर ऑकर होती हैं। In insects, neurosecretory cells are numerous and have a important functions. यानी कि सेल मतलब यानी कि इंसेक्ट्स के अंदर यानी कि कीट मकोड़ों के अंदर जो न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स होती है वो बहुत संख्या में पाई जाती है, न्यूमरस पाई जाती है, बहुत बड़ी संख्या में पाई जाती है एंड उनके इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं, उन सभी के अपने अपने ज़रूरी काम होते हैं जो न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स इंसेक्ट्स के अंदर पाई जाती है। Recent work has revealed that there are two types of neurosecretory cells, यानी कि अभी हाल ही के कामों से या जल्द में ही पता चला है, अब हम ही तो खोज के निकाला कि जो ये न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है वो टू टाइप्स की होती हैं, ठीक है। एक टाइप ए जो कि पैरा एल्डिहाइड फ्यूसिन से स्टेन की हुई होती है और एक होती है टाइप बी जो कि पैरा एल्डिहाइड फ्यूसिन से स्टेन नहीं की होती है। यानी कि सीधी सीधी सी बात है, ये जो आपके न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है वो टू टाइप्स की होती है। टाइप ए जो होता है वो आपकी पैरा एल्डिहाइड फ्यूसिन से स्टेन नहीं की गई होती है और आपका जो टाइप बी होता है वो आपकी पैरा एल्डिहाइड स्टेन मतलब पैरा एल्डिहाइड फ्यूसिन से स्टेन नहीं की गई होती है। Type B which do not. तो अगर कहा जाए कि सौ बात की एक बात, तो टाइप ए जो होती है वो स्टेन की गई होती है, जो टाइप बी होती है वो स्टेन नहीं की गई होती है। बात खत्म। All cell possesses electron dense granule, जो भी इसके अंदर सेल होते हैं वो भारी मात्रा में ग्रेन्यूल से डेंस होते हैं, भरे हुए होते हैं। The neurosecretory cells can produce blue colour from the reflected light due to the light scattering effect of colloidal size particle. जो वहाँ पे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन से वो भरा हुआ है, यानी कि उसमें बहुत सारे कोलाइडल शेप के या उस साइज के पार्टिकल्स हैं जो उसके अंदर, उन सेल्स के अंदर भरे हुए हैं, तो वो जब लाइट आती है और उस पर गिर कर रिफ्लेक्ट होती है तो उसकी वजह से जो न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है वो ब्लू कलर की लाइट को प्रोड्यूस करती है। स्टार्टिंग लाइन में वही कह रहा है कि the neurosecretory cells can produce blue colour, ठीक है। जो आपकी न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है वो ब्लू कलर को प्रोड्यूस यानी कि नीले रंग को प्रोड्यूस करती है फ्रॉम the reflected light. कौन सी लाइट से? रिफ्लेक्टेड लाइट की सहायता से।
ब्लू कलर को, नीले कलर को प्रोड्यूस करती है due to the light scattering. जब लाइट पड़कर स्कैटर्ड होती है, फैलती है, तो जो भी उसमें जो कोलाइडल साइज के पार्टिकल्स होते हैं उन पे टकराती है और उसी टकराने के कारण वो लाइट की स्कैटरिंग होती है, लाइट फैलती है और जो हमारी न्यूरो सेक्रेटरी सेल है वो ब्लू कलर को प्रोड्यूस करती है। चलिए, उसके अलावा जो आपकी न्यूरो सेक्रेटरी सेल्स है वो क्या करती है, वो डायरेक्टली आपके उस ऑर्गन को प्रोत्साहित करने में, उत्साहित करने में, उसको स्टिमुलेट करने में भी हेल्प करती है कि जो उन उस इंसेक्ट की बॉडी में अन्य जो ग्लैंड्स हैं, अन्य जो ग्लैंड्स हैं उनको उत्प्रेरित करती है कि तुम भी भैया जो भी तुम्हारे काम के हार्मोन्स हैं या जिन हार्मोन्स का सेक्रेशन वो ग्लैंड करते हैं वो भी उन हार्मोन्स का सेक्रेशन करे। इस काम के लिए, लिए प्रेरित करती है या कह सकते हैं कंट्रोल करती है। जिस तरीके से याद होगा जब इंसान को आप पढ़ रहे थे तो वहाँ पे आपने देखा था कि पिट्यूटरी ग्लैंड अपने से नीचे सभी ग्लैंड्स को कंट्रोल करती थी, उनको प्रोत्साहित करती थी, उत्तेजित करती थी कि भैया तुम इस टाइम पे इस न इस हार्मोन्स का सेक्रेशन करो। वैसे ही यहाँ पे भी यही मतलब न्यूरो सेक्रेटरी सेल्स भी लगभग यही काम करती है। वो भले जाके डायरेक्टली इफेक्ट नहीं डालती है लेकिन उन ग्लैंड्स को थोड़ा स्टिमुलेट करती है, प्रेरित करती है कि वो अपने हार्मोन्स को सेक्रेट करें। ठीक, सीधी सी बात है, ये आपने न्यूरो सेक्रेटरी सेल्स का काम देखा। अब बात करते हैं प्रोटोसेरेब्रम की कि ये प्रोटोसेरेब्रम क्या करता है, क्योंकि ये भी आपका ब्रेन का ही पार्ट है, तो ब्रेन का ही पार्ट है तो इसी वजह से इसको भी हम इसी नर्वस सिस्टम यानी कि सीएनएस के अंतर्गत ही पढ़ेंगे। उसके बाद अदर वाले को अलग से पढ़ेंगे। बाकी ये चित्र आप देख सकते हैं, इस चित्र में आप देख सकते हैं कि न्यूरोसेक्रेटरी जो सेल्स हैं वो ब्रेन में भी हैं, वो हमारे ईसोफेगल में भी हैं, वो आपके नर्व कॉर्ड में भी हैं। तो ऐसा मत समझिएगा कि सिर्फ ब्रेन तक ही सीमित है, वो फैले हुए हैं। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। चलिए अब प्रोटोसेरेब्रम के बारे में समझिए क्या है। तो देखिए प्रोटोसेरेब्रम कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये भी ब्रेन का ही एक पार्ट होता है, बस फ़र्क ये है कि थोड़ा कॉम्प्लेक्स पार्ट होता है। जो इंसेक्ट होता है उस इंसेक्ट के ब्रेन का बड़ा ही कॉम्प्लेक्स पार्ट होता है जो कई प्रकार के सेल मासेस और न्यूरोपाइल से मिलकर बना होता है। ठीक है, या इसी चीज़ को थोड़ा सिंपली कहना है, इस तरीके से न्यूरोपाइल्स, सेल मासेस इनका यूज़ नहीं करना है तो प्यार से आप कह सकते हैं कि located in the protocerebrum of the insect brain is a group of cells which produce brain hormones. ठीक है, यानी कि ये जो प्रोटोसेरेब्रम है वो इंसेक्ट के ब्रेन में लोकेटेड होता है, ये ग्रुप ऑफ सेल से मिलकर बना होता है विच प्रोड्यूस ब्रेन हार्मोन, जो कि ब्रेन हार्मोन को प्रोड्यूस करता है। यानी कि जो प्रोटोसेरेब्रम है वो ब्रेन हार्मोन को प्रोड्यूस करता है और प्रोटोसेरेब्रम ग्रुप ऑफ सेल्स से मिलकर, यानी कि ढेर सारी सेल्स से कंबाइन होकर बना होता है। इतनी प्यारी सी बात है, दो तरीके से कह सकते हैं, एक वैसे कहिए चाहे ऐसे कहिए। अब ब्रेन हार्मोन क्या है वो समझिए। Brain hormone is also called a neurosecretory substance, यानी कि ब्रेन हार्मोन को हम न्यूरोसेक्रेटरी सब्सटेंस के भी नाम से जानते हैं, न्यूरोसेक्रेटरी पदार्थ के भी नाम से जानते हैं। तो ब्रेन हार्मोन कह लीजिए चाहे न्यूरोसेक्रेटरी सब्सटेंस कह लीजिए, बात एक ही हो गई। This hormone once synthesized in the brain moves along nerve cell to an endocrine glands called the corpus cardiacum where it is stored. यानी कि बात समझ में आ गई, समझ में तो आई गई होगी। जो ये हार्मोन्स है एक बार वंस सिंथेसाइज, जब एक बार ये आपकी ब्रेन में बन जाता है तो नर्व सेल्स की सहायता से वो Endocrine Glands तक चला जाता है। कौन से Endocrine ग्लैंड के पास जाता है? कार्पस कार्डिकम के पास चला जाता है, वहीं पर ये स्टोर रहता है, वेयर it is stored, यानी कि वहीं पर ये स्टोर रहता है। तो आपको ये बात समझ में आ गई कि एक बार यह हार्मोन जब ब्रेन में बन जाता है तो वहाँ पे नर्व सेल की सहायता से Endocrine Glands के पास चला जाता है। कौन सी Endocrine Glands के पास? तो कार्पोरा कार्डिकम के पास चला जाता है और वहीं पे ये स्टोर रहता है। इसकी आगे की कहानी हमारी जवानी अब सुनिए। उसके बाद क्या होता है कि अब ये कार्पोरा कार्डिएका, ये कौन सा हार्मोन है, मतलब ये कौन सी ग्लैंड है? ये आपकी स्पेशलाइज्ड Endocrine Glands है, यानी कि इससे पहले आपने जो पढ़ा था वो नर्वस सिस्टम से रिलेटेड था, ठीक है। नर्वस यानी कि सीएनएस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पार्ट था, उनसे स्रावित होने वाला या उनसे कनेक्टेड आपका ग्लैंड था। अब ये उससे हटकर है, ये आपकी स्पेशलाइज्ड विशेष Endocrine Glands है जो एक इंसेक्ट की बॉडी के अंदर पाई जाती है, ठीक है। अब उसको समझिए वो क्या है, तो उसी का पहला आप पार्ट पढ़ रहे हैं कार्पोरा कार्डियकम या कार्पोरा कार्डियका, ठीक है, जो भी कह लीजिए आपको सब सही है। अब देखिए कि इसका काम क्या है, ये कहाँ पे लोकेटेड होती है, कहाँ पर बसी होती है, सब फिगर के माध्यम से भी शो कर रहा है। ये रहा फिगर, फिगर को ध्यान से देखिए समझ में आएगा। The corpora cardiaca are paired endocrine glands. पहली बात तो ये है कि जो कार्पोरा कार्डिएका है वो पेयर्ड Endocrine ग्लैंड होती है, यानी कि जोड़े वाली Endocrine Glands होती है, which usually lie embedded in the wall of the aorta in the head region of the insect. पहली बात ये जो एक कार्पस कार्डिएकम है या कह लीजिए कार्पोरा कार्डिएका है, वो कहाँ होती है? वो जोड़े में पाई जाती है, हमारी Endocrine Glands होती है और इंसेक्ट के सर वाले पार्ट में, सर वाले रीजन में, यानी कि आगे वाले पार्ट में पाई जाती है, ठीक। और समझिए आपके ब्रेन के पीछे होती है, सिचुएटेड बिहाइंड द ब्रेन, ब्रेन के पीछे बिहाइंड में स्थित होती है, प्रेजेंट होती है और आपकी एरोटा में समाई होती है। एरोटा क्या है? महाधमनी होती है, नाम सुना ही होगा, हार्ट पड़ा होगा, वहाँ जाना होगा कि हार्ट से निकलती है, कौन होता है? एरोटा होता है, उसी एरोटा में समाई होती है। यही छोटी सी बात, प्यारी सी बात बताई गई है इसमें। या ये भी कह सकते हैं कि एरोटा से घिरी हुई होती है, एरोटा से आपकी एम्बेडेड होती है, घिरी हुई होती है। दोनों बात, समाई हुई से ज़्यादा अच्छा वर्ड क्या कहेंगे कि घिरी हुई होती है। तो आपको अब इतनी बात तो समझ में आ गई कि एक चीज़ कि ये भैया हमेशा जोड़े में पाई जाती है, आपकी Endocrine Gland है और किसी भी इंसेक्ट के सर वाले रीजन में, हेड वाले रीजन में, आगे वाले पार्ट में पाई जाती है। इतनी बातें तो बिल्कुल क्लियर है। हो सकता है आपको ये थोड़ी टॉपिक टाइम टेकिंग लग रहा हो या लग रहा हो कितना एक्सप्लेन कर रहे हैं, लेकिन ज़रूरी है। थोड़ी टिपिकल टॉपिक है क्योंकि ये Non Chordates है। Chordates वाला तो बिल्कुल टिपिकल ही नहीं है, वो मैं आपको बता दूंगा, वहाँ से जाके वीडियो देख के उसे अपने आसानी से मन में बसा सकते हैं, क्योंकि वो आपकी ही बारे में है, ह्यूमन के बारे में, ह्यूमन Chordates के अंदर का मतलब ह्यूमंस Chordates के अंतर्गत आते हैं, तो आपके बारे में ही आपको जानना है, तो उसमें आपकी रुचि रहेगी। चूँकि ये थोड़ा इंसेक्ट के वगैरह या इस तरीके के जो फाइलम के अंतर्गत आने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके बारे में पढ़ना है, तो वहाँ पे आप उतना रिलेट नहीं कर पा रहे हैं, उतना समझने की कोशिश नहीं करेंगे, इसीलिए यहाँ पर समझाना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बाकी जब आप अपना खुद का एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ेंगे यानी कि ह्यूमंस के अंदर, तो आप बहुत आसानी से उसे जान भी जाएंगे, बहुत आसानी से उससे रिलेट भी कर पाएंगे और मन से पढ़ लेंगे, वहाँ पे दिक्कत भी नहीं होगी, यहाँ पर होगी। इसी वजह से इसको ध्यान से समझिए, जितना प्यार से समझाया जा रहा है, थोड़ा टाइम टेकिंग है लेकिन चलेगा, समझिए। बाकी इसके अलावा और चीज़ें समझिए, जो हायर इंसेक्ट के ग्रुप होते हैं, they have become separated from the aorta. उसमें जो ये कार्पोरा कार्डिएका है वो आपकी एरोटा से सेपरेटेड होता है, आपकी एरोटा से अलग होता है। कौन? आपका कार्पोरा कार्डिएका जो ग्लैंड है, जो, अ, लोअर जो इंसेक्ट्स होते हैं उनमें वो घिरा हुआ होता है आपकी एरोटा से। जो हायर इंसेक्ट है उनमें ऐसा नहीं होता है, उसमें वो एरोटा से सेपरेटेड होता है, एरोटा से अलग होता है। कौन सी ग्लैंड? Corpora cardiaca gland. कुछ ऐसे इंसेक्ट्स ग्रुप भी हैं जिनमें ये ग्लैंड पाई ही नहीं जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे they are absent in Collembola. Collembola में ये जो ग्लैंड है वो पाई ही नहीं जाती है। Each organ contain the ending of axon from cells in the brain and other axon passing through the through to the corpora allata. देखिए यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि each organ contain the ending of axons. ऐसे समझिए कि प्रत्येक ऑर्गन जो है वो एक्सॉन के सिरे से जुड़ा होता है, उससे अटैच होता है, जो कि हमारी ब्रेन के अंदर पाया जाता है। आपने ब्रेन पढ़ा होगा तो वहाँ पे सुना होगा एक्सॉन नाम। तो जो ये प्रत्येक ऑर्गन है वो एक्सॉन के सिरे से अटैच होता है, उससे कंटेन होता है, और जो अदर एक्सॉन्स हैं वो भी उनसे जुड़े होते हैं जो कार्पोरा एलाटा के थ्रू पास होते हैं। ठीक है, यानी कि वहीं से गुजरते हैं, उसी कार्पोरा कॉर्पोरा अलाटा के थ्रू ही पास होते हैं, गुजरते हैं। ठीक है, they also contain जेनिय जिलियल सेल। ठीक है, यानी कि इनके अंदर जिलियल सेल भी पाई जाती है। कौन सी सेल? जिलियल सेल्स भी पाई जाती है। And the corpora cardiaca store and releases hormones for the neurosecretory cells of the brain to which they are connected by one or two pair of nerves. यानी कि सिंपल सी बात है कि जो कार्पोरा कार्डिएका है वो हार्मोन्स को स्टोर भी करता है, संग्रहित भी करता है और रिलीज भी करता है, उनको फ्री भी करता है, मुक्त भी करता है। तो कार्पोरा कार्डिएका का काम हार्मोन्स को स्टोर करना भी है, उनको रिलीज करना भी है। And release hormone from the neurosecretory cells of the brain to which they are connected by one or two pairs of nerve. यानी कि जो हमारा ब्रेन है, हमारी जो मस्तिष्क है, उस मस्तिष्क के अंदर जो प्रेजेंट न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है उसके द्वारा बनाए गए जो हार्मोन्स है उनको स्टोर करने का काम और उनको रिलीज करने का काम कार्पोरा कार्डिएका करता है। और इस न्यूरोसेक्रेटरी सेल से आपका क्या जुड़ा होता है, आपका एक या कह लीजिए दो जुड़ी आपकी नर्व्स भी जुड़ी होती है, which they are connected by one or two pairs of nerves. यानी कि इनसे एक या दो जोड़ी आपकी तंत्रिका नर्व्स भी जुड़ी होती है। यही प्यारी सी बात इसमें कही गई है। अगला क्या कह रहा है वो समझिए। तो पहले यहाँ पे हमने क्या समझा, पहले वो समझ लिए। हमने ये दो चीज़ें समझी। एक चीज़ समझी कि ये आपकी इसमें ग्लियल सेल पाई जाती है। दूसरा समझा कि जो कार्पोरा कार्डियाका है वो न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स के द्वारा जो हार्मोन्स का सेक्रेट किया जाता है पहले उनको अपने पास स्टोर करती है और वहाँ से रिलीज़ करती है। और इनमें एक से दो जोड़ी आपकी नर्व्स भी जुड़ी होती है, तंत्रिका भी जुड़ी है। कहानी ख़त्म और पैसा हजम। आगे देखते हैं कि क्या कह रहा है। तो देखिए, in addition the intrinsic secretory cells produce hormones which are concerned with the regulation of the heart beat. यानी कि सीधी सी बात है, इसके साथ साथ बात यह है, इन एडिशन इसके साथ में बात यह है कि जो आंतरिक स्रावी कोशिकाएं होती हैं यानी कि इंट्रिंसिक सेक्रेटरी सेल्स होती हैं वो हार्मोन्स का सेक्रेशन करती हैं, हार्मोन्स को प्रोड्यूस करती हैं जो कि दिल की धड़कन को रेगुलेट करने से रिलेटेड होता है, दिल की धड़कन को कंट्रोल करने से संबंधित होता है, उसके रेगुलेशन में हेल्प करता है। यही सीधी सीधी सी बात है। कौन करता है? तो इंट्रिंसिक सेक्रेटरी सेल्स यानी कि आंतरिक स्रावी जो कोशिकाएं हैं वो कुछ हार्मोन्स का सिक्रेशन करती है जो दिल को रेगुलेट करने में हेल्प करता है। इतनी प्यारी सी बात समझ गए। ये आपने कार्पोरा कार्डियका का काम समझा है, आपने ग्लियल सेल समझी है कि यहाँ पे ग्लियल सेल प्रेजेंट होती है, ये हार्मोन्स को स्टोर करके भी रखता है और फिर रिलीज़ भी करता है। और उसके साथ आपने ये भी समझा कि हार्ट बीट को भी ये कम कंट्रोल करता है या उनके रेगुलेशन पर हेल्प करता है। इतनी सारी बात आपने इस वीडियो में समझी है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे की बात बताई जाएगी और ध्यान से समझ लीजिए, थोड़ी सी टॉपिक डिफ़िकल्ट है लेकिन आसानी से एक बार समझ जाएंगे तो चीज़ें समझ में आ जाएगी। रही बात Chordates की, तो Chordates के अंदर इंसान आते हैं। इंसान के ऊपर हमने वीडियो पहले भी बनाई है, वहाँ पे पड़ा हुआ है, हम डाल चुके हैं, आप देख लीजिएगा। ठीक है, टाटा बाय बाय। जैसा होगा वैसा आप कमेंट कर दीजिएगा ताकि हमको समझ में आए कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। Tata bye bye.